1971, पाकिस्तान इंडिया से तीसरी बार जंग हार चुका था, द्रस्सी जल गई थी पर पल नहीं गया, इंडिया पर धाक जमाने का पाकिस्तान के पास एक ही रास्ता था, इंडिया पर न्यूकलियर अटाक, लेकिन उन्हें रौ की काबलियत का अंदाजा नहीं था, ये कहानी एक ऐसे जावाज एजन्ट की है, जिसका नाम इतिहास के पन्नों में दर्च नहीं है, इंडिया को जवाब देने का वक्त आ गया है, हिंडुस्तान की इफाज़त के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तो गंतों ले जा, रख ले, मेरे काम करने का तरीका अलाग है, पलंगा एलाग है, जर दो करने का शजये है,